Hello students, मैं आकिप जवेद आप सब का आचे कलास में स्वागत करता हूँ आज के कलास के अंतरगत हम types of volcanism पढ़ेंगे types of volcanism यानि की जोला मुखियता के परकार जोला मुखियता के एक परकार के बारे में आप सब जानते हैं जो विस्फटकता के अधार पर निधारित होती है जिसमें एक केंद्रिय विस्फटक जो अला मुखी होता है और दूसरा सांध दरार परकेर करकी जो अला मुखी होता है तो हम सबसे पहले करते क्या है कि इसको दो भागों में बाट कर देखते हैं या दो भागों में बाट कर कि कई अधार हो सकते हैं कई तरीके से बाट को उसको पढ़ा जा सकता है लेकिन यहां पर समानेता हम इसे दो अधारों पर बाट कर पढ़ेंगे तो पहला बाटते हैं हम विस्वटक्ता के अधार पर और दूसरा बाटते हैं हम जो अलमुखी छेतर से जो अलमुखी या परिक रभावावी छेती का दार पर चुकी यह चीज हम पढ़ चुके हम सब पता है कि जुँना उस फोटकता का अधार पर जो है जो अलमकिय पर प्रिया विस्फोटक जोला मुख्य यह चीज याद रखनी होती है आपको जरूरी है कम से कम करम एक याद होना चाहिए आपको भी दूसरा है सांथ दरार प्रकार की जोला मुख्यता इसके बारे में अब हम कोई बात नहीं करेंगे क्योंकि इसको काफी विस्फार से हम पढ़ चुके हैं अब इसकी कोई बात नहीं होगी आज हम जो पढ़ने वाले हैं जोला मुख्य पर गिया परभावी छेतर के अधार पर यानि कि प्रित्वी के सतर पर कौन-कौन से ऐसे छेतर है जोहां जौला मुखी का विस्तार मिलता है छेतर के अधार पर कुछ विसिश छेतर होंगे जहां जौला मुखीया पाए जाती होंगी या जौला मुखीयता परकिरिया वहां पर होती होंगी तो उसके अधार पर इसको दो भागों में बाटा गया है हम भी इसको दो अधार में बाट के देखते हैं पहला हम कहते हैं कि प्लेट सिमान्त जुवाला मुख्यता अब लगता होगा आक कि आके हाँ ये जाना पाशाना चीज है प्लेट सिमान्त जोला मुख्यता यहां से समझना मुस्किल नहीं होना चाहिए किसी को भी आप जो कलास रेगुलर कर रहे हैं उनके लिए तो और दिक्कत नहीं होनी चाहिए और दूसरा जो है अंता प्लेट जोला मुख्यता यह एकदम से नया है इसको हम लोग पढ़ेंगे बढ़िया से इसको भी यह एकदम से नया है यह नया नहीं है लेकिन हम इसको पढ़ रहे थे Continental Drift के संदर में हमने इसको पढ़ा है हमने इसको और भी अलग टोपी के संदर में पढ़ा है लेकिन आज जब हम पढ़ रहे हैं तो प्रोपर इसको Volcanism के अंतरगत पढ़ेंगे यानि कि Volcanism जो है जो अला मुख्यता जो है वो कितने परकार के होते हैं और विश्व में जो परभावी छेतर हैं उन छेतरों के अधार पर इनको कितने भागों में बाट कर हम पढ़ सकते हैं या कितने परकार से छेतरों में बाटा जा सकता है तो प्लेट सिमान जो अला मुख्यता जो है आप सब को पता है कि Continental Drift के अंतरगत जब हम ये पढ़ रहा है थे तो पहला देखे कि अप सारी संचलन के अंतरगत भी जो अला मुख्यता पर किरिया हो रही है जब हम देख रहा है थे कि महासागर के नीतल पर भरंस घाटी के समीप जब दो प्लेट एक दूसरे से दूर खी सकते हैं तो तनाव मुलक बल के द्वारा भरंसन के किरिया होती है और जब ये भरंस घाटी के चोडाई में वर्दी होती है तब दाब में आने वाली कमी करन लावा कुद पती होती है और अंतरत महासागर के नीतल पर जोला मुख्यत पर किरिया होती है तो एक चीज हम यहाँ पर पढ़ रहा है थे बार-बार अपसारी संचलन के अंतरगत यानि कि प्लेट सिमान के अंतरगत एक कारण है अपसारी संचलन इसको हम बोलते है डाइवर्जन्स मॉवमेंट और तीसरा जो बोल दूसरा जो है एक जो था कनवर्जन्स मॉवमेंट कनवर्जन्स मॉवमेंट यानि कि अभी सारी संचलन यहाँ पे इस प्लेट संचलन के अंतरगत दो प्लेटे एक दूसरे से टककर खाती है एक दूसरे से मिलती है इनकी गती के दिशा जो है एक दूसरे की दिशा में होती है तो यहाँ पर आज जो हमारा पढ़ने वाला जो चीज है एक इसकी अंतरकत पढ़ने वाले है एक यह चीज हम पढ़ेंगे और एक यह 1, 2 और 3 बाकी ये करम समझना जरूरी है पढ़ने वाला आज के कलास में ये तीन चीजे हैं लेकिन इस करम को समझना जरूरी है कि जो अलमुक्यता के अगर परकार बाटने है तो किन अधार पर बाटा जा सकता है तो छेतर के अधार पर जो भी छेतर परभावित हैं उन छेत्रों की अधारः पर बाड़ते हैं तो हम देखते हैं कि एक ऐसा जगा पर प्लेट सिमान जुअला मुख्यता या जहां भी प्लेट एक दुसरे से नजदीक है या तो टक्कर खार रहा है या एक दुसरे से अलग जा रहा है यहां जहां भी दो ऐसे प्लेट हैं जिनके बाउंडरी एक दूसरे के नजदीक है वहाँ पे हम कह सकते हैं कि यह कलाएगा प्लेट सिमान ज्वाला मुखितिया अगर उन जगहों पर जोला मुखिये प्रिकिरिया हो रही है जहां दो पलेटों के boundary एक दूसरे के नजदीक है तो हम कहाँगे कि वह पलेट सिमान जोला मुखितिया एक चीज यहाँ पर और है अन्ता पलेट जोला मुखिता इननर पलेट वॉल्केनिजम यानि कि ये किसी बाउंडरी के नजदीक नहीं है किसी दो प्लेटो के बाउंडरी के समीप नहीं है बलकि उस से दूर कहीं भी प्लेटो के मद्ध में हो सकता है किनारव हो सकता है लेकिन कम से कम प्लेटो के बाउंडरी के नियर नहीं है नजदीक नहीं है और वहाँ पर यदि जोला मुख्यता होती है जोला मुख्या परकिरिया होती है तो हम कहते हैं यह जो प्रोसेस है यह जो जोला मुख्यता के परकिरिया है वो कहलाता है अन्ता प्लेड जोला मुख्यता तो हम पहले इस से सुरू करते हैं Continental Direction अंतरगत अपने देखा कि एक और मुवमेंट था पैरलल मुवमेंट जिसके अंतरगत किसी भी परकार की जोला मुख्य परकिरियाए नहीं हो रही थे इसलिए हमने उसका जिक्र यहां पर नहीं किया है तो जो भी यह चीज विश्वटक्ता का अधार पर प्रिवियस कला रहाद हम अभी सारी संचलन देखेंगे जैने कि जोला मुख्य परकिरिया केलिए सारी संचलन के से जिम्यदर है और 3 नमबर पर हम अन्था फ्लेट जुवलामुखेता को देखेंगे तो सबसे पहले हम आप सारी संचलन के अंतरगत देखते हैं कि कौन सी ऐसी परिकरियाय होती है जो जुवलामुखीय परिकरियाय के लिए ज्यादा जिम्मेधार है हम सबको पता है यह सारे चीज़ वही है, जो हम continental drift में पढ़ रहा हैता है एक बर आपको फिर से याद करा दो यह सारी चीज़ वही है, जो हम continental drift के अंतरगत पढ़ रहा है आप ये इसको बहतर समझते हैं लेकिन जब हम volkinism के अंतरगत इसको पढ़ रहा है तो इसके इसकी अनुसार हम इसको एक करम में सजा कर पढ़ने की यहां पर कोशिस कर रहे हैं इस कलास की अंतरगत सहाज आपको 30-40% कुछ नया मिले बाकी 60-70% वही चीज है जो Continental Drift में हमने पढ़ा था लेकिन जब हम Volcanism पढ़ रहे हैं तो Volcanism को भी एक प्रोसेस से एक परकिरिया से एक करम में पढ़ना जरूरी है तो हम देखते हैं जो अलामुक्यता का पहला कारण है इसको हम कर देते हैं एक नंबर इसमें क्या होता है इसमें दो पलेट जो है एक दूसरे से दूर जाती है दूर जाने के कारण होता क्या है कि इनमें तनाव मुलक बल करियट होता है और तनाव मुलक बल के दुआरा जो दोनों पलेटों को बीच में भरंसन की करिया होती है ब्रंस गाटी के चोड़ाई में विर्दी होता है चोड़ाई में विर्दी करन दाब में कमी आती है और लावा के निर्मार होता है जो अंतता सताव पर आता है और जो अला मुक्यता परकिरिया होती है तो इसको हम पूरी परकिरिया के रूप में एक देखते हैं तो आप इस चीज से उसको recall कर सकते हैं, महासागर के नितल पर भ्रंस घाटी के समीब, किसके अंतरगत ये बात हो रहा है, अपसारी संचलान के अंतरगत, किसलिए, तो हम देख रहे हैं कि अपसारी संचलान के अंतरगत, जो अलमुख्यता की परिकिरिया हो रही है, जो पहला जो चीज अफ्सारी संचलन के अंचर तो अब जब प्लेट एक दूसरे से दूर जाती है, एक दूसरे से दूर हटती है, तब क्या होता है, तब भृंसन की किरिया होती है, ब्रंसन की किरिया होती है दो चीज़ है देख रहा है था पहले यह सपोर्च देट सटा हुआ है जब ब्रंसन की किरिया होती है तो इनके बीच की गैप बढ़ जाती है भ्रंसन के गिरिया होती है तो क्या होता है भ्रंस घाटी की चवडाई में विर्दी होती है भ्रंस घाटी की चवडाई जो है इंक्रीज कर जाती है और इस चोडाई के इनक्रीज करने के करन इन छ्षेतरों में लगने वाले दबाओ जो होता है कम हो जाता है क्योंकिlı प्लेट यो है एक दूसरे से दूर चली गए तो यह जो छ्षेतर है इन छ्षेतरों में जो दबाओ लग रहा था जो प्रेसर लग रहा था प्लेटों के द्वारा वो कम हो गया और हम सबको पता है कि दबाओ में कमी याने के करण होता क्या है यहाँ पर जो होगा मैगमा का निर्माड होगा यानि कि जोला मुखी का निर्माड होगा दबाओ में कमी याती है और दबाओ में कमी याने के करण लावा की उत्पत्ती होती है लावा की उत्पत्ती के बाद यही लावा जब आंत्रिक परतों को तोड़ते हुए सतव पर आता है आंत्रिक परतों को तोड़ते हुए सतह पर आता है तब हम कहते हैं कि जुआला मुखिया परिकिरिया हो रही है जुआला मुखिया परिकिरिया हो रही है देखिया यह चीज एक दूसरे से कैसे जुड़ी हुई है हम कह सकते हैं कि महा सागर के नीतल पर भरंस गाटी के समीप अपसारी संचलन के कारण भरंसन की किरिया होती है इस भरंसन के कारण भरंस घाटी के चोड़ाई में ब्रदी होती है और चोड़ाई में ब्रदी हो रहे कारण एस्थेनो एस्फेर में दबाव में कमी आती है लावा कुदपती होती है और यह जब लावा आंतरिक परतों को प लताहह पर आती हैं तब गया मुके पर के रिख औहुंगा होरा है रोकर 요ाई अब गया सकते हैं कि इस परकार के जू जो जोला मुक्या पर किलियाएं कहा होती हैं तो मध्य अट्लांटिक कटक प्रसांत महासागरिया कटक और हिंद महासागरिया कटक हिंद महासागरिया कटक ठीक है तो अब सारी संचलन के कारण जब जो अलमुखिता पर किरियाय होती है इन छेतरों में मध्य अटलांटिक कटक यानि अटलांटिक महासागर जो उसके बीचों बीच में जो कटक है उन छेतरों में प्रसांत महासागरिया कटक और हिंद महासागरिया कटक इन छेतरों में जो भी जो अलमुखिय पर किरियाय होती है वो अप्सारी संचलन के कारण ही संभव हो पाती है यानि कि हम कहा सकते हैं कि अप्सारी संचलन के कारण Media Atlantic कटक, परसाथ महासागरिय कटक या हिंद महासागरिय कटक आधी जग हो पर जो आला मुखीय परिक्रिया होती है या उनसे संबंदित है अब हम दूसरे के बारे हम पढ़ते हैं यानि कि दो नमबर अभिसारी अभिसारी संचलन के अंतरगत की जगों को अधार बना कर पढ़ा जा सकता है अभिसारी संचलन कहा हो रहा है अब सबको पता है कि जो है कनवर्जिंस मुमिंट कहा हो रहा है प्लेटो कनवर्जिंस मुमि अमेरिकी प्लेट और दूसरा उसके साथ प्रसांत महासागरिया प्लेट इन दोनों जगहों पर चुकि आज समझाने वाला चीज ज्यादा नहीं है यह सारे चीज हम समझ चूके हैं कॉंटिनेन्टल रिफट के अंतरगत की क्यूं ऐसा हो रहा है यह को एक करम में मैं यहाँ पर सजा रहा हूं आपके लिए कि आपको असानी हो समझने वाले चीज़ जो है थी कंटिनेंटल डिप्ट के अंतरगत हमने पढ़ लिया था यह सब हम कंटिनेंटल डिप्ट के पढ़ते हैं अभी सारी संचलन कहां हो रहा है अमेरिकी प्लेट और प् अगर अभी सारी संचलन से हम यह कहें कि किन जोगों पर जोला मुखिये पर किरियाएं होती है तो हम यह कह सकते हैं कि अमेरिकी प्लेट और प्रसांत मासागरिये प्लेट और प्रसांत मासागरिये और यह इरेसियन प्लेट इन दो जोगों पर जो जोला मुखिये पर किरिय यही चीज यही अभीसारी संचलन के कारण संभव होती है यही चीज यही अभीसारी संचलन कनवर्जन्स मुवमेंट जो है इन दोनों पलेटों के समीफ होने वाले जो भी जोला मुखिय परिकिरिया है उनके लिए जिम्मेदार हैं तो हम देखते हैं कैसे यह चीज फेस में बोलू कि यह हम सारी चीजे पढ़ चुके हैं लेकिन इसको अब इसके संदर में देखना है जो अला मुख्यता के संदर में हम यह अब देख रहा है एक पिलेट जो है अभी सारी संचलन के अंतरगत होता क्या है अभी सारी संचलन के अंतरगत दो पलेटे एक दूसरे से टक्कर खाती है, हम पहले भी ये पढ़ चुके हैं, दो पलेटे एक दूसरे से टक्कर खाती है, और टक्कर खाने के बाद होता क्या है, एक पलेट दूसरे पलेट के नीचे छेपित हो जाती है, सब्डक्शन होता है, एक पलेट का दूसरे पलेट क के अंदर प्लेट टू का छेपन हो गया यह धस गया है प्लेट वन के नीचे अब यहां पर जो अलमुख्य प्रिक्रियाई कैसी होती है यह देखने वाली प्रद जो है उसका अंसिक गलन होता है और इसी गलन के कारण मैगमा की हुथ प्रतों को तोड़ते हुए सता की तरफ आती है तब जो अलमुख्य प्रिक्रियाई होती है यही कारण है कि अभिसारी प्लेट संचलन के अंतरगत हम विश्व के कहीं भी देखे जहां भी अभिसा ठापन को यदि छोड़ दिया जाए यानि कि भारतिय प्लेट और एयुरेशियन प्लेट के टक्कर को ज़ेख दुड़बिया पर आमेनी की प्लेट का प्रसंत महा सागरी यसी 놈 और प्रसंत महा सागरी का यसागर हो रहा हिं इन दो यहां से कह सकते हैं कि अभिसारी संचलन के अंतरगत अभिसारी संचलन के अंतरगत प्लेटो के अधिक गहराई में छेपित होने के कारण तपमान अधिक होने के साथ अधिक होने के साथ होता क्या है प्लेटो का आंसिक गलन होता है यानि प्लेट गलते हैं और जब प्लेट गलेंगे तो लावा का निर्माड होगा और यह जब लावा का निर्माड होगा और यही जब प्रिथवी की सता पर आंतरिक परतों के तोड़ते हुए आएंगी उदगार होगा इन लावा का तो हम कहेंगे कि जुआला मुखिया परिकिरियाए हो रही है एक जुआला मुखियता वहां से क्लियर हुआ कहां से अब सारी संचलन के अंतरगत और दूसरा अभी हम देख रहे हैं कि अभी सारी संचलन के अंतरगत भी एक पूरी परिकिरिया हो रही है जुआला मुखियता के संदर में उसके लिए क्या जिमेदार है तो सबसे में जो पॉइंट है जिमेदार का कि प्लेटों का अधिक गहराई में छेपन होना जब यह प्लेट अधिक गहराई में छेपित होते हैं तो तपमान अधिक होने के कारण इन प्लेटों का गलना होता है यह मेल्ट हो जाते हैं और तब जाकर लावा का निर्मार होता है और यहीं लाव जब प्रित्वी के सतह पर आती है तो हम बोलते हैं कि ज्वला मुख्या परिकिरियाय हो रही है और यह किन शत्रों समंदित है तो यह जो समंदित है अमेरिकी प्लेट प्रसांत महासागरिया प्लेट और प्रसांत महासागरिया यूरेसियन प्लेट असल में इन जगहुपर जब भी जो अलामुखी का निर्मार होता है तो एक सीरीज के रूप में होता है चुकि प्लेट का विस्तार भी काफी ज़्यादा होता है यह प्लेट एक दुसरे से टक्कर खाए हैं एक प्लेट दुसरे प्लेट के अंदर चला गया है जब जो अला मुखिय पर किरियाए होती है चुकि प्लेट की चवडाई है और पूरे चवडाई में इस प्लेट का दूसरे प्लेट के अंदर छेपित हुआ है तो अंदर से जब लावा उपर की तरफ आएगा तो एक करम में ज्वाला मुखिय स्रिंखला का निर्मार होगा यानि कि अभी सारी प्लेट संचलन के अंतरगत क्या होता है ज्वाला मुखिय स्रिंखला का निर्मार होता है हम यह दीज कहां देख सकते हैं हम यह चीज देख सकते हैं Eurasian Plate और परसंत महासागरिया Plate का ज़र्ट तक्कर हुआ है जहाँ जपान फिलिपाईन और इंडोनेसिया जैसे ध्यूपो का विकास हुआ इन छेतरों में भी जो है ज्युला मुक्हिय श्रिंखला का निर्माड हुआ है और दूसरा अमेरिकी प्लेट का परसांत महासा अगर यह से प्लेट से टकर होने के कारण कोस्टल माउंटेन और एंडिज परवत के छेतरों में भी हम देख सकते हैं कि वहां भी जोला मुख्य स्रिंखला का निर्माड हुआ है चुकि एक रेखा में यह एक दूसरे रेखा में इनका निर्माड हुआ है यही कारण है कि हम कहते हैं कि जोला मुख्य स्रिंखला का निर्माड होता है अब ही सारी संचलन के अंतरगत जबकि अब सारी संचलन के अंतरगत भी यह चीज देखनों के मिल सकती हैं ठीक है कई परिकिरियाओं का एक प्रोसेस है वल्कनिजम अपने आप में एक परिकिरिया है पूरी परिकिरिया है और वल्कनिजम को पूरा करने के लिए भी कई परिकिरिया उसमें सामिल होती है जैसे लावा के निर्मार की परिकिरिया है ये एक पूरी परिकिरिया होती है लावा निर्मार के और दूसरी जो होती है आंत्रिक परतों को तोड़ते हुए सतह की और आने के भी एक परिकिरिया होती है और तीसरी जो है सतह को तोड़ते हुए जब उदगार होता है उसका इरॉप्शन होता है सतह पर तब भी एक परिक जो हैं अब हम यह चीजा है कि छेतरों के देखने के मिलती है यह जोला-मुक्यता पर कि देखने के मिलती उन छेत्रों को बाट कर देखा जाए कि कैसी कैसी छेत्रों में जो है जो लामुकिया परिकिरिया हो रही है तो हम दो अधार पर उसको बाट को देखते हैं एक जो देखते हैं कि प्लेट बाउन्डरी यानि प्लेटों का जो बाउन्डरी है उन छेत्रों में जो है जो लामु संचलन के अंतरगत हमने पूरा एक परिकिरिया को पड़ा जोला मुखिय परिकिरिया पड़े हैं यह पूरा परिकिरिया है जोला मुखियता का अब सारी संचलन के अंतरगत भी हमने ऐसे ही एक पूरा परिकिरिया देखा था अब हम जो तीसरा पार्ट है वो है अंतर प्लेट जोला मुखी अता है इसको पढ़ेंगे ये आज के class का last topic है इसको हम cover करेंगे और आज के class को खतम करेंगे कल के class में हम जोला मुखी से निर्मित अस्थला किरतियां जो है जो भी land escape का निर्माड जोला मुखी के दुवारा हुआ है वो कितने परकार के हैं उनको कीन अधारों पर बाटा जा सकता है उनका हम study करने वाले हैं next class के अंतरगत जो भी next class होगा अगला class होगा उसमें हम जो अला मुखी से निर्मित जो भी अस्तला किरती हैं उनका अधियन करेंगे अब हमारा जो class है या जो topic है वो है अंतर अंतर प्लेट जो अला मुखी अता है यह है कि आप पहले इस चीज को समझना है हम अभी तक जितनी भी classes होई है और जहां भी volcanism का नाम आया है जो अला मुखीय का नाम आया है हम एक चीज इसमें common है कि हम जब भी देखते हैं कि जो अला मुखीय पर किरिया हो रही है तो यह समानेता प्लेटों के boundary पर होती है जहां दो प्लेट एक दूसरे से टकर खाते है या एक दूसरे से अलग होते है समानेता इन ही दोनों जगाओ पर हम जब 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 बॉक्यय पर किरिया देख रहा है थे है लेकिन एक जगा ऐसा भी है जो इन प्लेटों से दूर हो सकता है जरूरी नहीं है कि जो लामुखिय परकिरियाय के लिए कि ये प्लेटों के किनारों पर ही होंगी उनके बॉंडी पर ही होंगी ये महादीप या महासागर के बीचों बीच हो सकती है ये भी संभाव है तो जब इस तरह की परकिरियाए आती है जो प्लेटो के बाउंडी से दूर होती है प्लेट सिमान से दूर होती है यानि कि जो अला मुखिया परकिरियाए हो रही है लेकिन ये प्लेट के बाउंडी से दूर है तब हम कहते हैं कि अन्ता प्लेट जो अला मुखियता होती है इस इस तरह की जोला मुख्यता का निर्मा और समाननेता जब पृत्वी के आंतरिक परतों में, भूगर्म में, कोई जगा ऐसा होता है जहां अत्याधिक मातरा में, काफी मातरा में मैगमा होती है। प्लेट में आपको ये भी से स्थाय देखनों की मिलेगे कि प्लेटों के बीचों बीच कहीं भी अंदर की तरफ जो है वहाँ पर मेगमा की अधिकता है। ये भंडार है लावा का एक बहुत बड़ा भंडार है जो समान्यता इस गहराई में नहीं पाया जाता है। तो ये एक लावा का भंडार है जब ये लावा सता को तोड़ते हुए आंतरिक परतों को तोड़ते हुए सता पर आते हैं ये आंतरिक परतों को तोड़ते हुए एक ही लाइन हम लेते हैं इसको कहता है कि सता को तोड़ते हुए तब जाकर प्रिथवी के सता पर जोला मुखिया आकरती या जोला मुखियता का निर्माड होता है। तो दो चीजे आपको समझनी थी पहले कि एक होट इसपोट है जो लावा का भंडार है प्रिथवी के भूगर में कोई ऐसा जगह है जहां काफी मातरा में लावा है लावा का भंडार है जब ये लावा प्रिथवी के आंतरिक परतों को तोड़ते हुए सता पर आती है और उनका उद्गार होता है तब हम कहता है कि यह परीकिरिया जो कहलाएगी वह कहलाएगी अंत्प्लेट ज्वाला मुख्यता इंनर प्लेट वॉल्कनिजम ये भी ज्वी ज्वी पूरा प्रोसस रहिए और आगे पीछे पीछे बीजिसने हमने पढ़़ा ज्वीजाला मुख्य के आंतरिक परतों को तोड़ते हुए सता परुद्गार होता है तो यहां पर दो परकार की अस्थाल किर्थियों का निर्मार होता है यह समझना एक जो होता है जो अला मुखिया गुच्छा जो अला जो अला मुखिया गुच्छा और दूसरा जो होता है जो अला मुखिया रेखा जो अला मुखिया रेखा दो परकार के निर्माड होते हैं हम ऐसे कह सकते हैं कि सिखास जगा पर गुच्छे का निर्माड हुआ यहां पर गुच्छे का और कहीं कहीं हम देखेंगे कि एक रेखा का निर्मार हो रहा है परवत के रूप में जोला मुख्य परवत के रूप में एक रेखा का निर्मार हो रहा है तब हम इसे कहते हैं जोला मुख्य रेखा है और जब हम देखते हैं कि एक जुन्ड में जोला मुख्य आकरती या के भूगर में तब तस्थल एक से ज़्यादा होते हैं यदि हम कहें कि भूगर में जहां से भी यह तब तस्थल हैं होटे स्वट हैं यदि इनकी संख्या एक से ज़्यादा है अलग-अलग यह तब तस्थल है तो पृत्वी के सत्था पर भी जो जोला मुख्य आकृतिया बन भंडार है जो भी भंडार है कई गुरूप में बटा हुआ है इसका भी एक जुन्ड है लेकिन यही इस्तिति हम कहते हैं सकेंड कंडिशन यह समझ गए जोला मुखी रता कुछा के निर्मार्टी होगा जब हाटस पोटो की संख्या जादा होंगी तब तस्थल की संख्या जा सबयारा क Yazab jak segunda मुखी पर किरिया होती है तब ज्याला मुखी रेखा है करने मार्ट होता है कि यह कैसे पोसिबल है कि ज्याला मुखी रेखा करने मार्ट हो साइद आप इस बात को नहीं समझ पा रहे है यह तो आसान था ज्यौना मुखी अच्छा समझना असान था यह ही सोच पा रहा है तो हम इसको एक एक जामपल के धूरूदगते हैं यदि हम मानते हैं कि यह हूट यह हमारा होट है और यह हमारा प्लेट है को tap ऑर ही होट सब्सक्राइब लावा लाव वार दंग कि तरफ जाती है और अंतरिक का निर्मार होता है या जलो मुखिया पहार का निर्मार होता है हमने कंटिनेंटल रिफ्ट में पढ़ा था कि जो है प्लेट जो है एक जगा से दूसरे जगा मुवमेंट कर रही है कोई न कोई प्लेट कहीं न कहीं मुवमेंट कर रही है यदि हम माल लेते हैं कि इसका मुवम की तरफ मुवमेंट कर रही हैं और यहाँ पे होट एस्पर्ट होने के कारण जो अला मुखिया आकरिती का निर्माड हो रहा है यदि हम माल लेते हैं कि कुछ हजार सालों के बाद यह पिलेट जो है मुवमेंट करके आगे बढ़ गए यह पिलेट यहां तक आ गए ठीक है तो यह वाला जो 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 अला मुखिया आकरिती होगा वो यहां पे आ जाएगा और यहां पे क्या होगा एक नया जो अला मुखिया आकरिती का निर्माड होगा यह परिकिरिया एक दिन में नहीं होती है ये हजारो हजार साल लाखों साल में जो अलमुखिया रिखा का निर्माड होता है और तब जाकर प्रित्वी के सता प्रिष्टर की आकर्ति देखनों के मिलती है हम कहा है सपोर्च अगर ये प्लेट ए है और प्लेट ए बढ़कर यहाँ पे आ गया और दो परकार की ये प्लेट ए ही है बढ़कर यहाँ पे आ गया इस तरफ दिशा कर रहा है तब जाकर फिर ये प्लेट बढ़ा यहाँ आ गया फिर एक यहाँ पे निर्माड हुआ ये प्लेट अगर आगे बढ़ता जाए हम ऐसे भी कर सकते हैं यह प्लेट आगे बढ़ गया फिर से फिर से आगे बढ़ा और एक जोला मुख्य परिकिरिया जो आगे बढ़ गई फिर यहां पर एक नया जोला मुख्य परिकिरिया का निर्मार होता है तब देखते हैं कि हम एक जोला मुख्य रेखा का निर्मार हो रहा है एक पूरे रेख निजम को समझना था और और भी जितनी परकिर्याएं थी जो अलमुकियता के अंतरगत उसको देखना था आज क्लास के लिए इतना ही आप से मिलते हैं नेक्ट क्लास के अंतरगत